Hello India, welcome to Indian AI production. Computer vision using deep learning beginner to professional hands on Python course in Hindi के TensorFlow Tutorial 2.0 में आज हम देखने वाले हैं TensorFlow dot math model को। तो जैसे कि हमने NumPy tutorial में देखा था कि भाई हमें कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं like addition, multiplication, subtraction, log, sine, cos, theta, तो इस तरीके के ढेर सारे ऑपरेशन हम NumPy में हम इजीली करते हैं। हमारे पास अरे रहता है और अरे के साथ हम जो भी हमें ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं हम इजीली ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। इसी तरीके से अभी हमारे पास TensorFlow है, तो TensorFlow में हमारे पास टेंसर है, तो क्या हम उस टेंसर का इस्तेमाल करके क्या हम मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं? तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल, हम मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। और उसके लिए हमारे पास एक मॉड्यूल है जो TensorFlow में अवेलेबल है जिसका नाम है tf.math। तो इस मैथमेटिकल मॉडल के बारे में आज हम पूरे डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलो यार इस ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपके सामने जो मैंने ब्लॉग को ओपन किया है वो ऑफिशियल ब्लॉग है TensorFlow का। इसकी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगी, आप वहां पर जाकर भी इस ब्लॉग को आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि जब भी आप कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हो TensorFlow 2.6.0 में, तो आपके पास एक मॉडल रहेगा जिसका नाम है tf.math। तो इससे आपको समझ में आता है कि भाई हमें TensorFlow में मैथमेटिकल एक मॉड्यूल है जिसका इस्तेमाल करके ऑब्वियसली हम मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कौन से ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि हम नीचे आते हैं तो आपको बताना चाहूंगा कि हम बेसिक अरिथमेटिकल ऑपरेशन कर सकते हैं, इसी के साथ हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। जैसे कि कॉस है, टैन है, कॉस थीटा है, टैन थीटा है, टैन थीटा है, राइट। तो इस तरीके के ऑपरेशन हम ट्रिग्नोमेट्री के भी हम TensorFlow के साथ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पेशल मैथ फंक्शंस के बारे में, like TensorFlow dot math dot I gamma, TensorFlow dot math zeta. तो इन तरीके के भी ऑपरेशन हम TensorFlow के साथ इजीली कर सकते हैं। हमें ज्यादा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, जस्ट उस फंक्शन को हम कॉल करेंगे और उसके बाद उस फंक्शन को जो भी रिक्वायर्ड आर्गुमेंट्स रहेंगे हम उनको पास करेंगे तो हमारा काम बन जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम complex number functions, I mag है, उसके बाद एंगल है, तो इस तरीके के फंक्शन को भी इस्तेमाल करके हम मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट है रिडक्शन एंड स्कैन, जिसमें हम reduct, reduce underscore mean, cumsum, इस तरीके के ऑपरेशन भी हम परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट है segment function like TensorFlow dot math dot segment underscore sum, तो इन तरीके के ऑपरेशन भी हम परफॉर्म कर सकते हैं। उसी के साथ आप TensorFlow dot L I N A L G of matrix and TensorFlow function, तो इस तरीके के भी ऑपरेशन आप परफॉर्म करना चाहते हो तो TensorFlow के साथ आप इजीली कर सकते हो। तो हम आगे चल के बात करते हैं कि भाई TensorFlow के साथ कितने फंक्शन है, TensorFlow dot module के पास कितने फंक्शन है जिसका इस्तेमाल करके हम मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक सिंगल लैंग्वेज में बात करना चाहूंगा, मतलब सिंगल लाइन में बात करना चाहूंगा। इसके पास अराउंड 100, अराउंड हंड्रेड इसके पास फ़ंक्शंस है, जिसका इस्तेमाल करके आप, आपके दिमाग में जो भी मैथमेटिकल ऑपरेशन आ रहे होंगे, जो भी फ़ंक्शंस आपके दिमाग में घूम रहे होंगे ना, वो सारे के सारे फ़ंक्शन आपको TensorFlow के साथ मिल जाएँगे। आपको उसका कोड मतलब उस पर्टिकुलर ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए आपको कोड को पूरा डिटेल में लिखने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपको उस फ़ंक्शन को कॉल करना है तो आपका टाइम भी बचेगा और उसके साथ आपको ऑप्टिमाइज कोड मिलेगा। आप आपका खुद का फ़ंक्शन निकालने के लिए जाओगे या करोगे तो हो सकता है कि आपका फ़ंक्शन वो काम करने के लिए थोड़ा लेंदी काम करेगा, स्लो काम करेगा। तो उससे अच्छा है कि आप TensorFlow का जो मैथ में जो फ़ंक्शन है उसका आप इस्तेमाल करो और उसके बाद आपके काम को अंजाम दे दो। तो चलो यार उस फ़ंक्शन को हम देखते हैं, उन फ़ंक्शन का इस्तेमाल करके हम आगे चल के जो भी हमारे ऑपरेशन है, न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन करना है, टेंसर के साथ जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है वो हम इजीली कर पाएँगे। तो जस्ट आपको स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर ढेर सारे फ़ंक्शंस मिल जाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हो फ़ंक्शंस जैसे कि एबीएस है, absolute, compute the absolute value of tensor, आपको एब्सोल्यूट वैल्यू मिलेंगी। उसके बाद एडिशन फ़ंक्शन है, यहाँ पर return x plus y element wise, angle है आपके पास, ए आर जी मैक्स है, साइन है, कॉस है, थीटा है, राइट। यहाँ पर आप जितना नीचे आओगे डिवाइड मिलेगा आपको, यहाँ पर आपको एक्सपोनेंशियल आपको मिल जाएगा फ़ंक्शन, आपको यहाँ पर आई गैमा मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आओगे इतने फ़ंक्शन मिलेंगे, आपने ज़िंदगी में उन फ़ंक्शन का नाम भी सुना नहीं होगा और फ्यूचर में भी आप उन फ़ंक्शन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आपके दिमाग में आएगा कि भाई इतने सारे फ़ंक्शन क्या हम दिमाग में स्टोर करेंगे? तो यहाँ पर मैं सिंगल आंसर देना चाहूँगा, जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो उनको हमारे दिमाग में रखकर हमारे दिमाग में बोझ बढ़ाने की कोई हमें खुशी नहीं है। तो आपको क्या करना है, जो फ़ंक्शन रिपीटेटिव है, जो मैं फ़ंक्शन आगे चल के बताने वाला हूँ, आगे चल के हम जो भी TensorFlow के जो हमारे प्लेलिस्ट है जिसको हम आगे बढ़ाएँगे, तो उसमें जो मैक्सिमम तौर पे जो TensorFlow के फ़ंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन करने के लिए, डिज़ाइन करने के लिए, तो उन फ़ंक्शन के ऊपर हम बात करने वाले हैं। जैसे कि राउंड फ़ंक्शन है, S S Q R T function है, तो इन फ़ंक्शन को हम मैक्सिमम तौर पे इस्तेमाल करते हैं, तो इनको हम डिटेल में आगे चल के बात करने वाले हैं। तो वही फ़ंक्शन को आप इस, थोड़ा दिमाग में रखो, जैसे कि सिग्मॉइड फ़ंक्शन है, साइन फ़ंक्शन है, राइट। तो इन फ़ंक्शन को आपको याद रखना पड़ेगा। S Q R T function है, इन फ़ंक्शन को आपको याद रखना पड़ेगा। टेन एच फ़ंक्शन है, टैन फ़ंक्शन है, तो इनको आपको याद रखना पड़ेगा, राइट। उसी तरीके से आपको जीटा फ़ंक्शन, I hope आपने इसका नाम भी सुना नहीं होगा, राइट। तो ये फ़ंक्शन को आपको यूज नहीं करना है, तो क्यों हम अपने दिमाग में स्टोर करेंगे, राइट। तो आपको क्या करना है, जो पॉपुलर फ़ंक्शन है उनको ही याद रखना है, राइट। और जो फ़ंक्शन को आपको काम ही नहीं है तो उनको याद रखने की जरूरत नहीं है। जब भी आपको इन फ्यूचर आपको काम आता है, कोई प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना है, तो आप क्या कर सकते हो, इस ब्लॉग को रेफर कर सकते हो, या आप जो डेली काम करते हो वही करना है, गूगल में जाना है और उसके बाद आपका प्रॉब्लम डालो, आपको कोई ना कोई सोल्यूशन दे देगा। तो ये आपको फंडा लगाना है, ज्यादा आपके दिमाग में कचरा भरने की जरूरत नहीं है। जो चाहिए वो लो, जो नहीं चाहिए उसको फेंक दो, या फेंकना क्या है, हाथ ही मत लगाओ, अपना टाइम इन्वेस्ट ना करो, बेसिकली वो वेस्ट हो जाएगा, इन्वेस्ट नहीं होगा, राइट।
और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल हमारे पास कुछ फ़ंक्शन है, जैसे कि पावर फ़ंक्शन है। अब ये पावर फ़ंक्शन किस तरीके से काम करता है, इसका सिंटैक्स क्या है, इसको हम किस तरीके से यूज़ करेंगे, तो इसको तो हम आगे चलकर डिटेल में बात करेंगे। बट फ़िलहाल आपको मान लो मैं ट्यूटोरियल नहीं बनाता हूँ या मेरा ट्यूटोरियल आपको समझ में नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, आपको जस्ट इस फ़ंक्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस फ़ंक्शन के ऊपर क्लिक करते हो तो आप एक नेक्स्ट पेज पे नेक्स्ट पेज पे आप चले जाते हो और उसके बाद यहाँ पर बता दिया जाता है कि भाई उस फ़ंक्शन को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, उसका यहाँ पर सिंटैक्स दिया जाता है। और आप जैसे नीचे आते हो तो उन फ़ंक्शन को किस तरीके से इस्तेमाल करना है इसके बारे में भी आपको पूरा डिटेल में और एकदम शॉर्ट में आपको बताया जाता है, ताकि आप इजीली अंडरस्टैंड कर पाओगे और उसको आप रियल वर्ल्ड में उसका इस्तेमाल कर पाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों हमने देखा कि TensorFlow dot math function किस तरीके से काम करता है, इसके बाद कितने डिफरेंट डिफरेंट फ़ंक्शंस है, इसके बारे में हमने पूरे डिटेल में बात की है और आगे चल के इसमें जो पॉपुलर फ़ंक्शंस है उसके ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। इतना ही नहीं, हम प्रैक्टिकल भी परफॉर्म करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको TensorFlow की जो प्लेलिस्ट है उसके आपको लिंक मिल जाएँगी, बस उस लिंक को आपको फॉलो करना है और उसी के साथ फ्यूचर में जो भी हमारे वीडियो आएँगे उसको आपको देखना है। That simple, जिससे आप TensorFlow के जो मैथमेटिकल ऑपरेशन है, जो मैथमेटिकल फ़ंक्शन है, उसको आप इजीली और सिंपल लैंग्वेज में आप अंडरस्टैंड कर पाओगे। और इसी के साथ आपको बताना चाहूँगा जो मैं पॉपुलर फ़ंक्शन है उसको आपको एक्सप्लेन करूँगा। इसके अलावा मान लो कोई फ़ंक्शन है जो मुझसे मिस हो जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि भाई मुझे ये फ़ंक्शन को समझना है, आप इसके ऊपर वीडियो बना दो। तो यार आपकी जो डिमांड रहेंगी उसके ऊपर मैं सप्लाई करता रहूँगा, यही मेरा काम है। तो चलो दोस्तों, मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।